इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। इस टेबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। High Blood Pressure वाले अधिकांच लोगों में कोई लक्षन दिखाई नहीं देता है, लेकिन अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। सुपमेट एकसेल पचास टेबलेट के मुख्य साइड इफेक्ट थकान, सिर्दद, धीमी हिर्दे गती, चक्कर आना और मिचली आना है। ये आमतोर पर हलके और अल्पकालिक होते हैं, इसके कारण कुछ लोगों में सांस फूलने और ब्लड प्रेश कम होने जैसी समस्याइं आ सकती हैं। साइड इफेक्ट के जोखिम को कम करने के लिए आपका डॉक्टर संभवता दवा को कम खुराक से शुरू करेगा और धीरे धीरे इसे बढ़ाएगा। अगर साइड इफेक्ट आपको परेशान करता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्ष करें। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवसंबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। धो सकता है कि यह धीमी हिर्दै गती, सकुलेशन की गंभीर समस्याओं, गंभीर हॉट फेलियर या लो ब्लड प्रेश से प्रभावित लोगों के लिए उप्यूक्ट न हो। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। यह धवा आपके लिए उप्यूक्त है या नहीं यह पता लगाने के लिए आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह धवा ठीक से काम कर रही है। आपको अपना ब्लड प्रेशन नियमित रूप से चेक करना चाहिए। शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे साइड इफेक्ट बढ़ सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद